वंदे मातरम शिक्षक साथियों और शिक्षा जगत से जुड़े अन्य कर्मचारी साथियों, shala darpan की जिला या ब्लॉक रैंकिंग को कैसे अपडेट करें, किन किन पॉइंट्स के आधार पर shala darpan की जो रैंकिंग है वो जिला स्तरीय या ब्लॉक स्तरीय रैंकिंग डिसाइड की जाती है, और आप अपने विद्यालय स्तर पर किस तरीके से ब्लॉक या जिला की रैंकिंग को बढ़ा सकते हैं, किन किन बिंदुओं के कितने अंक मिलते हैं, किसकी प्रविष्टि कहाँ की जानी है, ये सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। तो आइए शुरू करते हैं। आज के वीडियो का जो विषय है कि जिला ब्लॉक रैंकिंग कैसे अपडेट करें। तो अब इसमें सबसे पहले जिला रैंकिंग का आधार है किस पे होगा, और दूसरा shala darpan पर उपलब्ध मॉड्यूल जिसकी प्रविष्टि के आधार पर अंक प्रदान किए जाते हैं वो मॉड्यूल कौन सा है वो भी आपको बता दूंगा। इसके अलावा प्रविष्टि की स्थिति यानी कहाँ स्थिति उसको प्रविष्टि करनी है और अधिकतम अंक कितने हैं। तो सबसे पहला है कि प्रति माह शिक्षकों द्वारा राजस्थान में शिक्षा के बढ़ते कदम आर के एस एम बी के जो ऐप है उस पर सिक्के अर्जित करने के आधार पर विद्यालय की संख्या की जो भी रैंकिंग है तो लेस देन या इक्वल टू नाइन्टी परसेंट विद्यालय जहाँ सभी शिक्षकों ने चार सौ से अधिक अंक अर्जित किए हैं तो उसके पूरे पंद्रह नंबर मिलते हैं, तथा अस्सी परसेंट या अस्सी से कम है जहाँ भी विद्यालयों ने सभी शिक्षकों ने चार सौ से अधिक अंक प्राप्त किए उनके लिए दस अंक है। तो ये तो हो गया आधार। shala darpan module पे इसकी प्रविष्टि है वो राजस्थान में शिक्षा के बढ़ते कदम आर के एस एम बी के ऐप पर शिक्षकों के द्वारा सिक्के अर्जित करने के आधार पर ब्लॉक को अंक प्रदान किए जाएंगे। और इसकी प्रविष्टि है तो शिक्षकों के द्वारा R S R K S M B के जो ऐप है उस पर प्राप्त सिक्कों के आधार पर इसकी प्रविष्टि होती है। और नोट इसमें है कि विद्यालय तभी जिला रैंकिंग में शामिल होगा यदि उस विद्यालय के आर एस के M R S R K S M B के में मैपिंग सभी शिक्षकों ने उस माह में सौ से अधिक सिक्के अर्जित किए हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है कि जो भी मैपिंग जिन भी शिक्षकों की हुई है उनको हर महीने जो भी सिक्के हैं वो अर्जित करने हैं और इसके अधिकतम पंद्रह अंक है। दूसरा जो इम्पोर्टेंट जो आधार है रैंकिंग का वो है कि number of student selected in inspire award, किस किस में जो स्टूडेंट कितने सेलेक्ट हुए हैं, एक तो इंस्पायर अवार्ड में, एक एस टी एस सी यानी स्टेट टैलेंट सर्च एग्जाम में, एन टी एस सी यानी जो नेशनल टैलेंट सर्च एग्जाम में, इंदिरा गांधी प्रियदर्शिनी पुरस्कार, गार्गी पुरस्कार, science exhibition, cultural and art festival, N M S in the last session यानी पिछले साल में जो भी national means merit cum scholarship है उसमें। तो अगर लेस देन या इक्वल टू पचास परसेंट या उससे कम है टोटल स्कूल है तो दस नंबर मिलेंगे, और साठ परसेंट या उससे अगर अधिक है तो पंद्रह अंक मिलेंगे। तो इस तरीके से इसकी जो रैंकिंग है वो विद्यालय लॉगिन पर विद्यालय टैब में डिस्ट्रिक्ट रैंकिंग जो एंट्री मॉड्यूल है वो आरंभ किया गया, उस पर आपको इसकी एंट्री है वो विद्यालय के द्वारा प्रति माह प्रविष्टि की जानी आवश्यक है। तो विशेष रूप से जैसे एनटीएससी के या गार्गी पुरस्कार के वगैरह एनुअल फॉर्म भरे जाते हैं तो उनकी एंट्री हर माह करनी है, लेकिन संख्या वही हो सकती है। लेकिन इसमें एक और महत्वपूर्ण जो बात है वो आगे आ जाएगी पाठ्य पुस्तकों संबंधित, तो वो भी इसी module में, डिस्ट्रिक्ट रैंकिंग module में आपको अपडेट करनी है। तो इसके पंद्रह पॉइंट है, जिसके, जिसमें ये जो भी अवार्ड वाला जो ऑप्शन है, जिसमें इंस्पायर अवार्ड है, S T S C, N T S C, Gargi वगैरह, ये आपको अनिवार्य रूप से हर महीने भरनी है। तीसरा जो पॉइंट है, वर्तमान माह में कुल नामांकन के संदर्भ में विद्यार्थियों की औसत उपस्थिति का प्रतिशत, यानी जितने भी स्टूडेंट नामांकित है उसकी औसत उपस्थिति greater than equal to eighty five यानी पचासी परसेंट से ऊपर है तो, और स्टूडेंट तो तीन अंक है, और नाइन्टी फाइव परसेंट से ऊपर है तो पाँच अंक है। और मासिक विद्यार्थी मासिक उपस्थिति module में की गई मासिक प्रविष्टि के आधार पर इसकी जो भी है रैंकिंग की जाएगी। और विद्यालय के द्वारा प्रति माह प्रविष्टि करनी आवश्यक है। वैसे जो विद्यालय की जो उपस्थिति है छात्रों की वो डेली की जाती है, और कोशिश ये करें कि अधिक से अधिक छात्र है वो उपस्थित रहे और उनकी उपस्थिति ज़्यादा से ज़्यादा अस्सी से नब्बे परसेंट या नाइन्टी फाइव परसेंट से ऊपर रहेगी तो पूरे पाँच अंक मिलेंगे, और इसके अधिकतम पाँच अंक है। अगला जो रैंकिंग का आधार है वो वर्तमान माह में, वर्तमान माह में विद्यालय को पुस्तकालय की पुस्तकों का वितरण करने वाले विद्यालयों का प्रतिशत और less than equal to ten percent of total enrolled student, यानी जितने भी इनरोल्ड स्टूडेंट नामांकित छात्र है उनके कम से कम दस परसेंट स्टूडेंट, कम से कम दस परसेंट या उससे भी ज़्यादा करें, पाठ्य पुस्तकों का वितरण करना है और उसकी एंट्री है वो shala darpan पे करनी है। अब shala darpan पे एंट्री कहाँ करनी है, तो विद्यालय लॉगिन पर जो विद्यालय टैब में डिस्ट्रिक्ट रैंकिंग एंट्री जो module है, जिसमें अभी मैंने बताया कि एन टी एस सी वगैरह इसकी भी उपस्थिति जो भी या इनके जो अवार्ड्स की जो एंट्री करते हैं उसी module में कितनी पाठ्य पुस्तकें हर माह वितरित की गई बच्चों को लाइब्रेरी से, पुस्तकालय से, उसकी एंट्री करनी है और विद्यालय के द्वारा प्रति माह इसकी एंट्री की जानी है और इसके लिए पाँच अंक है। अगला है बोर्ड परीक्षाओं में चार या पाँच स्टार रैंकिंग प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों का प्रतिशत less than equal to पचास परसेंट ऑफ टोटल स्कूल्स, यानी जितने भी स्कूल हैं उनमें से अगर पचास परसेंट से ज़्यादा स्कूलों को फोर स्टार या फाइव स्टार मिला तो बीस अंक मिलेंगे और साठ परसेंट अगर है तो तीस अंक मिलेंगे। तो ये बोर्ड की जो परीक्षाओं की रैंकिंग है तो इसमें इसका जो भी निर्धारण है बोर्ड की परीक्षा के में विद्यालय द्वारा प्राप्त समेकित स्टार रेटिंग के आधार पर होगा और इसका जो आधार है वो विद्यालय का जो बोर्ड का रिजल्ट होता है उसके आधार पर होगा। अब इसमें डाटा है वो बोर्ड से प्राप्त किया गया, जिसमें विद्यालय कोई संशोधन नहीं कर सकता, परंतु बोर्ड परीक्षा परिणाम मिसमैच इक्कीस बाईस module में यदि किसी विद्यालय का परिणाम मिसमैच है तो उस कक्षा के उक्त module में नामांक है वो रोल नंबर वगैरह अपडेट करें। तो ये अगर कुछ मिसमैच है तो आप इसमें चेंज कर सकते हैं, अन्यथा ये जो है वो आपके विद्यालय का जो भी बोर्ड का रिजल्ट होगा उसी के आधार पर रैंकिंग होगी। और इसके तीस मार्क्स है तो बहुत बड़ा हिस्सा है वो रैंकिंग में इसका है। अगला जो छठा पॉइंट है, कुल नामांकन में प्रतिशत वृद्धि।
यानी कुल नामांकन है उसमें कितने परसेंट नामांकन में वृद्धि हो रही है। तो जैसे प्रति प्रतिशत वृद्धि पर एक अंक दे होगा और दो प्रतिशत वृद्धि पर दो अंक, इसी प्रकार दस प्रतिशत या इससे अधिक वृद्धि पर दस अंक दे होंगे। और ये सत्र में कुल नामांकन वृद्धि के आधार पर होता है और विद्यालय को इसमें किसी प्रकार की कोई प्रविष्टि नहीं करनी है, विद्यालय के नामांकन के आधार पर ये सब तो अपडेट होगा। तो इसके भी दस अंक है। अगला है सातवां जो पॉइंट है, जिले में उजियारी पंचायतों का प्रतिशत, यानी जिले में कुल कितनी उजियारी पंचायतें हैं। अगर पचासी परसेंट या उससे ऊपर पंचायतें हैं तो तीन अंक मिलेंगे और 95 परसेंट से अधिक पंचायतें हैं वो उजियारी पंचायत अगर घोषित है तो उसके पूरे पाँच अंक है और ग्राम पंचायत उजियारी है यानी इसके आधार पर इसका सिलेक्शन होगा। और जिला प्रशासन द्वारा उजियारी पंचायतों के आधार पर इसका जो भी रैंकिंग वगैरह होती है और उजियारी पंचायत के लिए संबंधित विद्यालय द्वारा जो भी कार्रवाई की जाती है और अंत में जिला प्रशासन द्वारा जो भी टीम है वो टीम आकर के इसका वेरिफिकेशन करती है और उजियारी पंचायत घोषित करते हैं। और उसी के आधार पर जितनी पंचायतें ज़्यादा होगी ब्लॉक में या ज़िले में, अगर 95 से ज़्यादा ब्लॉक पंचायतें उजियारी है तो पाँच अंक मिलेंगे और उससे 85 से उससे है तो तीन अंक मिलेंगे। अगला जो पॉइंट है विद्यार्थियों का प्रतिशत जिनका जनाधार प्रमाणीकरण हो गया है, अगर पचासी परसेंट या कुल स्टूडेंट का पचासी परसेंट या उससे ज़्यादा अगर जनाधार प्रमाणीकरण हो गया तो उसके तीन अंक है और नब्बे नाइन्टी फाइव परसेंट से अगर अधिक स्टूडेंट है उनका जनाधार प्रमाणीकरण हो चुका है तो उसके पाँच अंक पूरे हैं। तो इस प्रकार विद्यार्थी विद्यार्थियों का जो प्रतिशत है जिनका जनाधार प्रमाणीकरण किया गया है वो आपके जनाधार कक्षा अध्यापक के जो स्टाफ लॉगिन जो है उसमें भी ये प्रमाणीकरण का ऑप्शन है और विद्यालय लॉगिन में भी प्रपत्र सात में भी इसका ऑप्शन दिया हुआ है। तो वहाँ से आप जनाधार का ऑथेंटिकेशन करें क्योंकि ये सबसे महत्वपूर्ण काम है। जनाधार के बिना जैसे डीबीटी के जो अकाउंट में जैसे अभी वर्दी के जो पैसे आए हैं बच्चों के वो भी नहीं हो पा रहे हैं और अन्य जो भी सुविधाएं हैं वो सभी आजकल जनाधार से जुड़ी हुई है। तो शत प्रतिशत जनाधार है वो ऑथेंटिकेशन होना ज़रूरी है। अगर किसी का नहीं है तो बच्चों को उनके नाम में या आधार में या विद्यालय रिकॉर्ड में कुछ मिसमैच है तो उसको उसी स्तर पर सही करवा के इसका प्रमाणीकरण किया जाना है। और विद्यालय अधिक से अधिक विद्यार्थियों का जनाधार प्रमाणीकरण करवाए और इसके पाँच मार्क है पूरे shala darpan जो रैंकिंग है उसमें जनाधार प्रमाणीकरण पाँच नंबर की है, अंकों की है। अगला जो मेन पॉइंट है वो है ज्ञान संकल्प पोर्टल के माध्यम से प्राप्त राशि पर आधारित अंक और अलॉटेड मैक्सिमम मार्क्स और इसमें log value of district block या school minus log minimum value और इसकी जो लॉग है यानी एक फार्मूले के द्वारा इसका जो भी निर्धारण होगा। और ज्ञान संकल्प पोर्टल के माध्यम से राशि प्राप्त राशि के आधार पर इसका जो भी है वो निर्धारण होगा। और सभी विद्यालय अधिक से अधिक राशि ज्ञान संकल्प पोर्टल के माध्यम से डोनेट करवाएं। और सलाह ये रहेगी कि प्रति माह।
हर विद्यालय से जो भी न्यूनतम या कितना भी राशि अगर आप जमा करा सकते हैं, चाहे किसी भी तरह से भामाशाह के सहयोग से या स्टाफ के सहयोग से, किसी भी तरह से, वो अधिक से अधिक है, वो ज्ञान संकल्प पोर्टल पर राशि है वो जमा करवाएँ ताकि ये उसकी रैंकिंग बढ़ेगी। और इसमें दस अंक इसके हैं रैंकिंग में ज्ञान संकल्प पोर्टल पर जो भी राशि या धनराशि है उसके। अगला जो पॉइंट है, दसवां पॉइंट है पीटीएम में अभिभावकों की उपस्थिति, यानी जो पेरेंट टीचर्स जो मीटिंग वगैरह होती है उसमें पचास परसेंट या उससे अधिक मेंबर अगर उपस्थित है तो तीन अंक है, और साठ परसेंट से अधिक अगर मेंबर उपस्थित है तो पाँच अंक है। तो विद्यालय द्वारा विद्यालय में आयोजित एसडीएमसी, एसएमसी या पीटीए की संबंधित जो भी सूचना है उसकी प्रविष्टि है shala darpan के ऊपर करनी है मॉड्यूल में, और उसी के आधार पर इसकी रैंकिंग होती है। और विद्यालय द्वारा इसकी जो एंट्री है वो प्रति माह करनी है और इसके पूरे पाँच अंक है। अगला जो पॉइंट है, विभागीय नियमानुसार एसडीएमसी, एसएमसी बैठकों आयोजित करने वाले विद्यालयों का प्रतिशत, यानी प्रति विद्यालय आयोजित की जाने वाली जो आयोजित बैठक की औसत संख्या और वर्तमान सत्र में एसडीएमसी या एसएमसी की आयोजित बैठक की कुल संख्या, उसके अंदर जो भाग देंगे उसके हिसाब से विद्यालय द्वारा विद्यालय में आयोजित एसडीएमसी, एसएमसी, पीटीए की संबंधित जो भी सूचना की प्रविष्टि होगी उसी के आधार पर होगी और विद्यालय के द्वारा इसको प्रति माह एंट्री करनी है और इसके भी पाँच अंक है। अगला जो है बारहवां पॉइंट है, आईसीटी लैब या स्मार्ट कक्षा कक्ष युक्त जो भी विद्यालय है उनका परसेंटेज कितना है। अगर पूरे ब्लॉक या जिले में साठ परसेंट है टोटल स्कूल का तो तीन अंक है, और पचहत्तर परसेंट या उससे अधिक है विद्यालय जिसमें स्मार्ट या आईसीटी लैब या स्मार्ट कक्ष है तो उनके पाँच अंक है। इस प्रकार इसकी जो एंट्री है वो विद्यालय टैब में विद्यालय स्तर के लिए आईसीटी मॉड्यूल जो दिया हुआ है, यानी विद्यालय टैब में भी विद्यालय जो भी स्तर है उसमें आईसीटी मॉड्यूल में प्रविष्टि है उसके आधार पर इसकी जो भी रैंकिंग है वो निर्धारित होगी। और विद्यालय के द्वारा इसकी प्रविष्टि एक बार करनी है, यानी आपके विद्यालय में आईसीटी लैब है, स्मार्ट कक्ष है, जो भी सुविधा उपलब्ध है उसकी एक बार रैंकिंग करेंगे, उसकी एंट्री करेंगे तो उसके बाद से अगर उसी आधार पर जो प्रतिशत है उसके हिसाब से पाँच अंक इसके मार्किंग में है। अगला है, क्या विद्यालय में खेल मैदान विकसित है या उपयोग में लिया जा रहा है। अगर साठ परसेंट से अधिक स्कूलों में ये होगा तो तीन अंक है, और पचहत्तर परसेंट या उससे अधिक स्कूलों में खेल मैदान है और उपयोग में लिया जा रहा है तो उसकी पाँच अंक है। और विद्यालय स्तर पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर मॉड्यूल है जो कई बार लॉक हो जाता है या लॉक किया जाता है, तो अगर उसमें आपको ये एंट्री करनी है और अगर आपके लॉक हो गया तो आप अपने पीओ या सीबीओ लेवल पे जहाँ भी अनलॉक होता है वहाँ से आप अनलॉक करवा करके खेल मैदान की एंट्री ज़रूर करें। और ये एंट्री विद्यालय द्वारा एक बार ही की जानी है और इसके भी पाँच अंक हैं। तो पहले जो भी जो shala darpan रैंकिंग के जो जो भी क्राइटेरिया थे या पॉइंट्स थे वो कुछ अलग थे। अब इस बार तेरह जो पॉइंट है इंपॉर्टेंट उसी के आधार पर shala darpan की जिला या ब्लॉक रैंकिंग होती है और कुल 120 अंकों में से इसकी रैंकिंग होती है। और इसमें एक नोट विशेष दिया हुआ कि विद्यालयों के द्वारा प्रति माह की प्रविष्टि माह के अंतिम दिवस तक आवश्यक रूप से करनी होगी। तो जैसे मान लो महीना शुरू होता है, जैसे अभी फरवरी महीना शुरू हो गया, तो आप इसमें से कुछ एंट्रियाँ जैसे जो ज्ञान संकल्प पोर्टल है या जनाधार ऑथेंटिकेशन वगैरह, ये तो अपना सतत प्रक्रिया और ये ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप एक बार में पूरा काम कर लेंगे तो पूरे अंक मिल जाएंगे। उजियारी के लिए कोशिश कर सकते हैं और नामांकन है उसके लिए भी वृद्धि है ये जो, और बोर्ड का रिजल्ट है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा जो मार्क्स है बोर्ड रिजल्ट पे है, तो कोशिश ये करें कि बोर्ड का रिजल्ट अच्छे से अच्छा रहे ताकि ब्लॉक की रैंकिंग है वो अच्छी रहे। तो ये सारी जानकारी मैंने आपको बता दी। ये जो पीडीएफ अगर आप ये जो एक बार आप और आपको बता दूं कि इस जो जानकारी का जो संकलन है वो डॉक्टर देवेंद्र जोशी जो कार्यक्रम अधिकारी शाला दर्पण प्रकोष्ठ जयपुर की तरफ से ये जानकारी दी गई है। तो ये ऑथेंटिक जानकारी है क्योंकि शाला दर्पण प्रकोष्ठ के जो कार्यक्रम अधिकारी है उनके द्वारा दी गई है। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी मैंने आपको साझा कर दी। आशा करता हूँ कि ये जानकारी आप अधिक से अधिक अपने विद्यालय या जो भी शिक्षक साथी है, शिक्षा के जो भी ग्रुप है उनमें शेयर करें ताकि सभी को इस जानकारी के इसके बारे में मालूम चले और अधिक से अधिक अपने ब्लॉक की रैंकिंग में या जिला रैंकिंग में जो भी सुधार हो सके उसमें किया जा सके। और जो जो पॉइंट विद्यालय स्तर पर संभव है उनकी एंट्री हर माह अवश्य करें ताकि जो भी ब्लॉक रैंकिंग है वो अच्छी बनी रहे। तो आशा करता हूँ ये जानकारी आपके लिए उपयोगी रहेगी और अधिक से अधिक साथियों को ये आप जानकारी शेयर करें। और ये जो पीडीएफ अगर आप चाहते हैं, प्राप्त करना चाहते हैं तो मैं इसको अपने टेलीग्राम चैनल पे उपलब्ध करा दूंगा, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। तो वहाँ से आप ये पीडीएफ है वो देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।